अस्सलाम वालेकुम किड्स, मैं आपकी मैथ्स की टीचर आमना। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और अब तो मुझे लगता है सबने ईद की तैयारियां भी कर ली होंगी। मुझे आपका स्टडी की तरफ ध्यान बहुत अच्छा लगा। आप सबने बहुत अच्छे से रिस्पॉन्ड किया। आपने अच्छे बच्चों की तरह छुट्टियां बिल्कुल भी वेस्ट नहीं की, रोज़ का काम रोज़ सेंड किया। कुछ बच्चों ने डंडी मारी है, लेकिन I think कि अब वो भी मुझे रोज़ का काम अच्छे से सेंड कर देंगे। लेसन है आपका एडिशन विद कैरी और एडिशन विद रीग्रुपिंग। इसको बोला जाता है एडिशन विद कैरी भी बोला जाता है, एडिशन विद रीग्रुपिंग भी कहते हैं। इस आप कौन किस किस को एडिशन आती है? हम्म, वन क्लास, सब सारी वन क्लास को तो एडिशन आती है। ये ज़रा कौन मेरे साथ एडिशन करेगा? जी तो one class three plus six, six in the mind and three on the fingers. Six से आगे सेवन, एट एंड नाइन, तो इसका आंसर क्या आता था? Nine. Two in the mind, one on the finger. Two को माइंड में, वन को फिंगर्स पे, टू से आगे three. The answer is thirty nine. ये एडिशन विदाउट रीग्रुपिंग है, यहाँ पे हम रीग्रुपिंग नहीं कर रहे। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन में दिया जाता है सेवन एंड फाइव, इसमें प्लस करना है नाइन एंड वन, देन अब क्या करेंगे हम? नाइन को माइंड में, फाइव को फिंगर्स पे, नाइन से आगे ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, answer is fourteen. तो अब हम यहाँ पे फोर्टीन पूरा नहीं लिखेंगे, फोर्टीन में से फोर्टीन का जो वंस प्लेस पे नंबर है वो वाला रखेंगे। फोर्टीन के वंस प्लेस पे कौन सा आता है? Ones and tens. Ones place पे आता है फोर, तो हम फोर इधर लिखेंगे। ये वन हम कैरी दे देंगे। हम सेवन को बोलेंगे कि हमारा ये वन कैरी कर लो, हमने नहीं रखना। ओके, तो ये सेवन हमारा वन कैरी कर लेगा। अब जब हम एडिशन करेंगे तो ये थ्री डिजिट एडिशन हो जाएगी। सेवन को माइंड में, वन को फिंगर पे, सेवन से आगे एट, एट तो इसका अपना हो गया, और वन जो इस हमने इसे कैरी दिया है वो वाला, तो seven, eight and nine. So answer is ninety four. हम इसकी एक तो उम्मीद है मुझे तो अब मुझे लगता है कि सारी वन क्लास को क्लियर हो गया होगा। चलें अब ऐसा करते हैं कि एक और क्वेश्चन कर देते हैं ताकि आप सबको अच्छे से समझ आ जाए। तो हम लोग क्वेश्चन करते हैं सेवन सिक्स सिक्स एंड फोर। चलें, अब ऐसा करेंगे कि वन क्लास सारी रिपीट करेगी मेरे साथ। सिक्स को माइंड में, सिक्स को फिंगर्स पे, तो सिक्स से आगे seven, eight, nine, ten, eleven, ये तो फाइव फिंगर थी, तो एक और फिंगर लेंगे तो ट्वेल्व, तो six plus six twelve. Twelve में अब हम चेक करेंगे कि वंस प्लेस पे कौन सा है और टेंस प्लेस पे कौन सा है। तो ये वंस प्लेस पे, ये टेंस पे, तो वंस प्लेस पे वन क्लास कौन सा नंबर है? टू। वेरी गुड। अब हम क्या करेंगे, टू को यहाँ पे लिखेंगे और ये वन हम कहाँ करेंगे वन क्लास? एग्जैक्टली हम ये सेवन को कैरी करवा देंगे। अब क्या करेंगे, सेवन में ये फोर भी ऐड करेंगे और ये वन भी ऐड करेंगे। सेवन में फोर ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, सेवन प्लस फोर, सेवन को माइंड में, फोर को फिंगर्स पे, सेवन से आगे एट नाइन टेन इलेवन, ये इलेवन हो गया और वन हमने जो कैरी दिया, इलेवन प्लस वन ट्वेल्व। तो अब हम हमारे पास यहाँ पे ट्वेल्व कंप्लीट आएगा। यहाँ ट्वेल्व कंप्लीट क्यों आएगा? क्योंकि हमारे पास नेक्स्ट तो कोई नंबर ही नहीं है, हम किसको कैरी दें, तो हमने ये ट्वेल्व पूरा लिख दिया। हम इसकी एक और एग्जांपल कंसीडर करें, सिक्स एंड सिक्स, इसमें अगर हमने प्लस करना हो फाइव एंड टू। Then अब सारी वन क्लास मेरे साथ रिपीट करेगी, six in the mind and five on the fingers. Six से आगे seven, eight, nine, ten, eleven. अब इलेवन का हमने दे चेक करना है कि वंस प्लेस पे कौन सा नंबर आता है, तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं वंस एंड यहाँ टेंस। तो इलेवन के वंस प्लेस पे भी वन नंबर है और टेंस प्लेस पे भी वन नंबर है। अब हमने वंस प्लेस वाला नंबर यहाँ पे लिखना है और टेंस प्लेस कहाँ करेंगे? वेरी गुड, टेंस प्लेस हम नेक्स्ट सिक्स को देंगे कि आप कैरी कर लो। अब सिक्स के पास कितने डिजिट हो गए? एक ये टू डिजिट हो गया और एक ये वन डिजिट हो गया। अब हम क्या करेंगे, six in the mind, six को माइंड में रखेंगे, टू को फिंगर्स पे, सिक्स से आगे seven, eight, eight and one जो हमने इसे कैरी दिया, कितना हो गया? Eight plus one nine. Answer is ninety वन। उम्मीद है, मुझे उम्मीद है कि वन क्लास को समझ आ गई होगी, लेकिन अगर फिर भी अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम है, आपको समझ नहीं आई तो आप मुझसे कांटेक्ट करेंगे और मैं आपको अगेन से समझा दूँगी। अब अच्छे बच्चों की तरह जो वर्क बुक में आपकी एडिशन विद regrouping है उसको करके जल्दी से मुझे जल्दी से अपनी प्रोग्रेस सेंड करें। Thank you.